हेलो दोस्तों, मेरा नाम Sumit Sarda है और इस वीडियो के दौरान मैं अपनी जो पुरानी सीरीज कंटिन्यू कर रहा हूँ Ind AS impact on various companies, वही चीज़ यहाँ पे भी आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये स्टेटमेंट आपने रिसेंटली पढ़ा होगा, वैसे तो ये न्यूज़ 2018 की दिखा रहा हूँ मैं आपको, पर रिसेंटली आपने पढ़ा होगा कि HUL gets approval for amalgamation. GSK करके एक कंपनी है, GSK कंपनी को HUL ने बाय किया था, HUL ने बाय किया था और ये जो डील हुई थी, ये डील हुई थी 2018 में। अब मैं बहुत ही वेग स्टेटमेंट दे रहा हूं आप लोगों के सामने। GSK एक्चुअली एक बहुत बड़ा ग्रुप है, it is a UK based company. उनकी इंडिया की सब्सिडियरी, उनकी इंडिया की सब्सिडियरी उसके एसेट्स वगैरह सबको बेचा गया है, जिसके अंदर में ब्रांड आता है हॉर्लिक्स, बूस्ट, उसे बेचा गया HUL को। इसे रिसेंटली अप्रूवल मिला और अप्रूवल के बाद आपने देखा होगा सडनली HUL का शेयर का प्राइस जो रफली यानी कोरोना के कारण 1800 रुपीस तक गिरा था, वो 2640 के करीब करीब हाई टच किया था। स्टे नहीं किया उस प्राइस पे, 2500 से 2600 के बीच में रहा, पर उस प्राइस तक टच किया अप्रूवल के बाद, जबकि एक्चुअली इसे बाय किया गया था 2018 में, 2018 में। तो यहाँ 4 दिसंबर 2018 की मैं न्यूज लेके आया हूं आपके पास, ठीक है। HUL buys GSK in a mega deal, transaction values total business at 31,700 crores। इतने में बाय किया गया है। मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं क्या क्या हुआ। Food and refreshment business HUL का बेसिकली है। Contribution of HUL total revenue 18%। Post की अगर हम बात करें तो 10,000 करोड़ इन वन ईयर हो जाएगा वो बिजनेस। वो लोग बोल रहे हैं 3,500 करोड़ रुपए से बढ़ जाएगा because of getting Horlicks, Boost, ठीक है, मैल्टोवा, ये सारे के सारे। और ये पूरा का पूरा बताया गया है कि announced a merger of GSK consumer health care limited, ये इंडियन कंपनी है, GSK consumer health care limited amalgamation हो रहा है, मर्जर होगा, ठीक है। उस कंपनी का सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं रहेगा, वो पूरी तरह से मर्ज हो जाएगी HUL के अंदर, ठीक है। As part of steaming hot deal, health drinks include Boost, Horlicks, Maltova, ठीक है, will now move to HUL stable. चलिए ठीक है, मेरे लिए this was more than sufficient. उसके बदले में सामने वाले ने कितने शेयर्स दिए वो सब पूरी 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 आगे की कहानी है। अब हुआ क्या, ये कंपनी जो है this was a subsidiary of GSK, GSK, wait a minute, मैं इसका मेन नाम भूल रहा हूं अभी। ओके, जो जीएसके के एंड में लग रहा था वो वाला पार्ट मैं थोड़ा सा अभी भूल गया हूँ। Don't worry, the point is the UK based company की ये सब्सिडियरी थी। तो ये जो भी परचेज कंसिडरेशन जा रहा है ये उनको जा रहा है, हिंदुस्तान यूनिलीवर के शेयर्स जाएंगे, ये जाएंगे उनको। वो किसको बेच रहे हैं? यूनिलीवर को। Unilever is the holding company of Hindustan Unilever, पर बदले में उनको शेयर्स हिंदुस्तान यूनिलीवर के मिले। तो एक रफ आइडिया, एक रफ पिक्चर पूरा का पूरा आप लोगों के सामने आया होगा कि क्या हुआ है इस डील में। हमारा सवाल इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से रिलेटेड क्या क्या आता है। एक, ये सब्सिडियरी है, ये सब्सिडियरी जा रही है, तो होल्डिंग कंपनी ने इसे अपनी बैलेंस शीट में कैसे दिखाया। दो, ये इंडियन सब्सिडियरी है जो अब पूरे तरीके से मर्ज हो जाएगी इनटू हिंदुस्तान यूनिलीवर, तो क्या इनका गोइंग कंसर्न हैम्पर हुआ है, यानी क्या इन्हें अपनी बैलेंस शीट रीस्टेट करनी पड़ेगी एट फेयर वैल्यू। ठीक है। तीन, हिंदुस्तान यूनिलीवर इसका अफेक्ट अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कब दिखाएगा, जब ये अप्रूव हुई है डील थर्ड दिसंबर 2018, या अब जब उनको अप्रूवल मिला है कि हाँ आप ये अमेलगमेशन के साथ आगे बढ़ सकते हैं और फाइनली उन्होंने अपने शेयर्स वगैरह दिए। मतलब ये समझिए कि ऑलमोस्ट ये पूरा एक साल और यानी 2018 से 2019 पूरा का पूरा गया, ये 2018 पूरा हो गया, 2019 पूरा का पूरा हो गया, 31 दिसंबर 2020 निकल गया, दूसरा साल पूरे तरीके से निकल गया, और अब आप अप्रैल में बात कर रहे हो जब परचेज कंसिडरेशन पे हुआ। इतना समय लगा है इसे अप्रूवल मिलने के लिए। समझ में आ रहा है? कंफर्मेशन उसी समय हो गया था, अप्रूवल मिलने के लिए इतना समय लगा है। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर इसको अपने बुक्स में कैसे दिखा रहा था, कब दिखा रहा था, किस तरह से अकाउंटिंग हो रही थी, ये सारे के सारे हमारे एस्पेक्ट्स हैं। ठीक है, चलिए आइए सबसे पहले मैं आपको इनकी, आज हम एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखेंगे जो इनकी यूके बेस्ड ओरिजिनल कंपनी है, मैं आपको उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर लेके जाऊंगा। तो सबसे पहले मैं ओपन करता हूं जीएसके के एनुअल रिपोर्ट्स। ठीक है, जीएसके जो आपकी यूके बेस्ड कंपनी है, ठीक है, ये उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है। हम लोग देख रहे हैं financial statement for the year 2019। साथ ही साथ में मैं 2018 ओपन कर देता हूं। एक बात ध्यान में रखिए, इन लोगों के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट 31 दिसंबर को बनते हैं। हम 31 मार्च बनाते हैं, ये लोग 31 दिसंबर को बनाते हैं। ठीक है, तो 31 दिसंबर 2018 डील की डेट 3 दिसंबर 2018। ठीक है, मैं आपको लेके जा रहा हूं इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे। So these are the consolidated financial statements data available entity के। ठीक है, <clears throat> आप देख सकते हैं ये पूरे के पूरे स्टर्लिंग में है। Okay, figures in millions sterlings. इसमें बैलेंस शीट में आपको एक लाइन दिखेगी, assets held for sale 653 from 113 in 2018। ठीक है, एक स्टैंडर्ड है Ind AS 105, IFRS 5, non current assets held for sale and discontinued operations. Discontinued operations, यहां हम उसकी बात कर रहे हैं। तो एंटिटी ने अपना एक ऑपरेशन डिसकंटिन्यू किया है, हॉर्लिक्स, मेल्टोवा, बूस्ट, इसके पूरे एसेट्स, इससे रिलेटेड इनके बुक्स में जो भी दिख रहे थे लाइबिलिटीज वगैरह सब, सब कुछ वो लोग ट्रांसफर कर रहे हैं। तो ये पूरा का पूरा ट्रांसफर होने वाला है, इसीलिए इसे रिक्लासीफाई किया जाएगा फ्रॉम देयर रेस्पेक्टिव हेड्स। जो जो हेड्स में वो दिख रहे थे नॉन करंट, करंट, उनसे रिलेटेड लाइबिलिटीज जो भी कुछ दिख रही थी, ये सब कुछ ट्रांसफर कर दिया जाएगा एसेट्स हेल्ड फॉर सेल के अंदर में। क्लियर है यहाँ तक के? तो ये है नोट नंबर 26। मैं आपको नोट नंबर 26 पे लेके जाता हूं। वहां पे हमने पढ़ा है, आ, these assets are now to be valued at cost और fair value whichever is lower, recoverable amount तक के। अगर रिकवरेबल अमाउंट इज लेस, अगर रिकवरेबल अमाउंट इज लेस तो फिर आपको उसमें इंपेयरमेंट लॉस भी बुक करना पड़ेगा। हमने पढ़ा था 31,700 करोड़, ठीक है। मैं 26 नंबर के नोट पे चले जाता हूं। 26 नंबर, 26 नंबर के नोट पे हमें दिख रहा है कि कुछ गुडविल ट्रांसफर हुए हैं, कुछ एसेट्स ट्रांसफर हुए हैं, इंटेंजिबल एसेट्स, इन्वेंट्री ट्रांसफर हुई है, cash and cash equivalent transfer हुआ है, कुछ अदर्स नेगेटिव है। नॉन करंट, अ, यहाँ से assets held for sale primarily reflect disposal arising from GSK's agreement to divest Horlicks and other consumer healthcare nutritional brands to Unilever announced in December 2018 and expected to complete in the end of 2019. नहीं हो पाया end of 2019 तक। See also note number 38 related to acquisition and disposal. Included within the assets held for sale, WDV fair value less cost to sell 51 million. The valuation methodology used significant inputs which are used for observable and other classified assets. चलिए ठीक है, अब हम आते हैं नोट नंबर 38 पे। ठीक है, क्या-क्या डिस्क्लोजर्स दिए हैं मैं आपको वो बता रहा हूं इनसे related. Acquisition and disposal, transactions signed but yet to be completed. ठीक है, दिसंबर 2018 Horlicks and other consumer nutrition brand Unilever PLC to merge with GSK, total consideration of 3.1 billion dollars, 3.1 billion dollars. ठीक है, consumer healthcare Bombay Stock Exchange in India, in which GSK holds 72.5% stake. Following the merger, GSK will own approximately 5.7% of HUL shares. Transaction is expected by the end of 2019. ठीक है, आ, अब वो कुछ फॉरवर्ड ट्रांजैक्शन और दूसरी बातों के बारे में भी बता रहा है, पर ठीक है, आप लोगों को एक रफ आइडिया आ गया होगा इसके बारे में कि हम यहाँ पे किस कंसेप्ट की बात कर रहे हैं। कंसिडरेशन 3.1 बिलियन, अ, स्टर्लिंग्स के अंदर में हम लोगों को दिख रहा है ये, ठीक है। मैं वापस पुराने नोट पे लेके जाता हूँ, थोड़ा बहुत इंपेयरमेंट के बारे में आप लोगों को बता दूंगा, ज्यादा कुछ है नहीं, इंपेयरमेंट हुआ नहीं है एक्चुअली इसमें कुछ भी, तो इसीलिए प्रॉब्लम नहीं है। <clears throat> रफली आप देखेंगे यहाँ पे 653 मिलियन है, 653 मिलियन। आ, अगर हम बिलियंस में बोलें तो ये अमाउंट हो जाएगा point six five three, आ, point six five three billion, बराबर। So the deal has been in profit, so the deal has been in profit, there is no impairment loss as such, ठीक है। तो पहला एस्पेक्ट होल्डिंग कंपनी ने कैसे दिखाया, इन एसेट्स को हेल्ड फॉर सेल करके दिखा दिया, हेल्ड फॉर सेल में रिक्लासीफाई कर दिया और वहां पे दिखा दिया। 2019 की रिपोर्ट भी मैंने रख के रखी है, ठीक है। 2019 की रिपोर्ट के अंदर में भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। प्रेजेंटेशन सेम है, प्रेजेंटेशन में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है क्योंकि सब कमिट हो चुका है, कितना पैसा मिलने वाला है सब कमिट हो गया है, बस अप्रूवल नहीं मिला था इसीलिए डिले है और कुछ नहीं। Financial statements, consolidated balance sheet, यहाँ पे हम देख सकते हैं एसेट्स हेल्ड फॉर सेल, कुछ और नए एसेट्स हेल्ड फॉर सेल भी उसके अंदर में आ गए हैं। नोट नंबर 27 है, so let's move towards note number 27। Assets held for sale, same कहानी चल रही है। And disposal of group representing Horlicks and other consumer healthcare brands sold to Unilever PLC. हाँ PLC, मैं जो GSK का बोल रहा था मैं एंड में बोल रहा हूँ, that is PLC. Okay, I hope यहाँ तक कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि रफली क्या किस तरह से प्रेजेंटेशन होता है। ये एंटिटी को एज गोइंग कंसर्न बाय किया गया था, एक बात ध्यान रखिए, इस एंटिटी को एज गोइंग कंसर्न बाय किया गया था। ऐसा नहीं हुआ कि हम उनके एसेट्स लाइबिलिटीज ले रहे हैं, वो पूरा का पूरा सेगमेंट, वो पूरा का पूरा सब्सिडियरी का पार्ट हम as going concern take over किए हैं। So because it was taken over as a going concern, restate at fair value, यानी जो गोइंग कंसर्न हैम्पर वाली कहानी है वो इसकी सब्सिडियरी को नहीं लगी, तो उन्होंने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को आ, मतलब गोइंग कंसर्न हैम्पर हुआ and restate at fair value वो वाला नहीं किया, वो वाला अप्लाई नहीं किया। हिंदुस्तान यूनिलीवर के ऊपर आते हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर की मैं लेटेस्ट आपको दिसंबर की रिपोर्ट दिखाता हूं, क्योंकि इन्होंने तब तक के कोई शेयर्स दिए नहीं थे। रिसेंटली 21 अप्रैल को ये पूरे के पूरे शेयर्स इशू किए गए आफ्टर the approval, तो इसीलिए उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में आपको कहीं भी इसका इंपैक्ट नहीं दिखेगा। मैं सिर्फ नोट्स टू अकाउंट्स के ऊपर लेके जा रहा हूं, वहां इसके बारे में बोला गया है, बताया गया है।
Third December 2018, Board of Directors of HUL, subject to obtaining requisite approval from statutory authority, shareholders have approved the scheme of amalgamation. The scheme envisaged amalgamation with the company and dissolution without winding up of GSK. Pursuant thereto, both companies have received necessary approvals related to the same. First April will be appointed date for effective adjustment, यानी आप 2021 का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखेंगे वहां पे आपको इसका इंपैक्ट देखने के लिए मिलेगा। एसेट्स लाइबिलिटीज जो भी हैं उनके वो पूरे के पूरे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज आपके हो जाएंगे कंज्यूमर हेल्थ केयर वाले। उसके बदले में आपने सामने वाले को शेयर्स दिए हैं, ये पूरे के पूरे shares of face value one rupee each सामने वाले को मिले हैं as purchase consideration. I hope यहाँ तक ये पूरा का पूरा क्लियर होगा, समझ में आया होगा। नाउ द पॉइंट इज, ये ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को दिया गया है तो क्या थर्टी फर्स्ट मार्च की फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इसका इंपैक्ट आना चाहिए था और क्यों नहीं आया? नोट्स टू अकाउंट्स में इन्होंने क्यों दिखाया है? Ind AS 10 events occurring after the balance sheet date clearly देता है कि मैनेजमेंट रिलेटेड डिसीजंस और इनसे रिलेटेड जो भी एस्पेक्ट्स होते हैं इसका इंपैक्ट हम लोग जब इनका अप्रूवल होता है तभी लेते हैं, इसका इंपैक्ट हम थर्टी फर्स्ट मार्च को नहीं लेते। जैसे ये स्कीम अप्रूव हो गई थी, वेरी गुड, पर ये फाइनलाइज नहीं हो पाई अप्रूवल्स वगैरह, यानी आपने आपस में बैठ के मैनेजमेंट ने कर लिया पर दूसरे अप्रूवल्स पूरे के पूरे पेंडिंग थे। ये पूरे के पूरे पेंडिंग अप्रूवल्स कब खत्म हुए? थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद। सो एज सच थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले कोई कॉन्टिजेंसी थी या ऐसा कुछ था, ऐसा कुछ भी नहीं है। There was no event. There are certain things which were in the hands of the management और मैनेजमेंट डिस्क्रिशंस। इससे रिलेटेड इंपैक्ट्स आप नहीं ले सकते। Ind AS 10 क्लियरली बोलता है those which are dependent on management decisions, इसका इंपैक्ट आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नहीं ले सकते, इसीलिए ये आपको हिंदुस्तान यूनिलीवर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नहीं दिखेगा, नहीं दिखेगा। ये पूरा का पूरा आपको कब मिलेगा इंपैक्ट देखने के लिए? अगले फाइनेंशियल ईयर में आपको इसका इंपैक्ट देखने मिलेगा, क्योंकि ये ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को हुआ है। Had this not been twenty first April और थर्टीएथ मार्च ही हो गया रहता ना, तो इन लोगों को पूरा का पूरा अमेलगमेशन करना पड़ता था। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है एग्जैक्टली मैं यहाँ पे क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए, आई होप ये इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। थोड़ा बहुत impact of Ind AS 105 मैं इसके अंदर मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा था। चलिए, हैप्पी लर्निंग।